हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ जागरती एंड वालकम टू माई चैनल टू एट हूम और आज की हमारी रेसिपी है चॉकलेट फज। चॉकलेट सबको पसंद होती है तो आईए देखते हैं चॉकलेट फज बनाने के लिए हमें किन किन चीजों की आफशकता होगी 200 ग्राम मिल्क पावडर, 200 ग्राम चीडी, 100 ग्राम अन्सॉल्टेट बटर, 3-4 टेबल स्पून कोको पावडर और आधा कप पानी और एक बाउल ले लेंगे जिसमें फोयल पेपर लगा कर हमने बटर से ग्रीस कर लिया है सबसे पहले चलनी में मिल्क पावडर और कोको पावडर को मिक्स करके चार लेंगे अच्छे से अच्छे से मिक्स हो गया है अब हम एक पैन लेंगे उसको गरम करके उसमें चीनी और पानी मिला देंगे अच्छे से मिला देंग और हम इससे वन थ्रेड कंसेस्टेंसी की चार्षणी तैयार कर लेंगे बटर डाल देंगे और अच्छे से विक्स कर देंगे अब इसमें हम मिल्क पावडर और कोको पावडर का मिक्चर जो हमने तयार कियाTHA वो डाल देंगे और अब लो फ्लेम पर इसको 2 मिनड़ तक अच्छे से मिक्स कर लेंगे तु देखिए मिक्स हो चुका है अब हम इसको ग्रीज करेवे बाउल में डाल देंगे और चम्मच से इसको 4 तरफ योगे इसको सैट कर लेंगे और हम इसको रूल टेंपरेचर पे रखेंगे या फिर आफ्रिज में भी रख सकते हो 10-15 मिनट के लिए अच्छे से चम्मच से सैट कर लेंगे और मैं यहाँ पे रोम टेंपरेचर पे रख रही हूँ करीब आदे गंटे के लिए आदे गंटा हो गया है और यह देखिए जो फज है वो अच्छे से जम के तयार हो गया है अब हम इसको काट लेंगे जैसे आप मन चाहे वैसे शेप में काट लें डिलिशियस चॉकलेट फच तयार है आप भी घर पे बनाईए और मुझे कमेंट में लिखिए अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्यू सो मज